इंडस टावर में हम लोग को पास्ट टू डेज से लगभग गिरावट देखने मिल रहा है। स्टॉक ने प्रीवियसली एक अच्छा खासा हम लोग को मोमेंटम दिखाया था, लेकिन अभी पास्ट टू डेज से हम लोग को लगातार गिरावट देखने मिल रहा है। और इनफैक्ट आज के दिन स्टॉक दो परसेंट नीचे की तरफ डाउन और क्लोज किया दो सौ नौ रुपया पचासी पैसे के पास। तो क्या फ्यूचर में एक अच्छा खासा टारगेट हम लोग को दिखा सकता है इंडस टावर? बात करते हैं इस वीडियो में। स्टॉक में नीचे की तरफ एक सपोर्ट है जो कि अराउंड टू हंड्रेड रुपीज़ का लेवल है, जहां से हम लोग को ब्रेकआउट देखने मिला था स्टॉक में। स्टॉक ने टू हंड्रेड रुपीज़ के लेवल के पास से ब्रेकआउट दिखा के ऊपर की तरफ ऑलमोस्ट हम लोग को दो सौ तीस रुपये तक का मोमेंटम दिखाया। अभी कंटिन्यूसली स्टॉक दो सौ तीस रुपये के पास से नीचे की तरफ आया, तो हो सकता है कल के दिन इंडस टावर में हम लोग को एक ऊपर के लेवल पर बाउंस बैक देखने मिले, क्योंकि देखेंगे तो स्टॉक दो सौ रुपये के पास से ब्रेकआउट दिया, तो थोड़ा हो सकता है कल के दिन बाउंस बैक देखने मिले या फिर स्टॉक दो सौ रुपये का लेवल टच करे नीचे की तरफ और फिर से ऊपर की तरफ बाउंस बैक दिखाए। क्योंकि देखेंगे तो बहुत टाइम तक स्टॉक ऑलमोस्ट फाइव सिक्स मंथ तक एक रेंज में ट्रेड किया था और बहुत मुश्किल से स्टॉक ऊपर के लेवल पर हम लोग को ब्रेकआउट दिखाया। तो मोस्ट प्रोबेबली स्टॉक मेरे को मेरे हिसाब से लगता है दो सौ रुपये तक आएगा स्टॉक, उसके बाद ऊपर की तरफ बाउंस बैक दिखाएगा। तो किसी ने इंडस टावर पे इन्वेस्ट कर रखा है तो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए जो कि वन नाइन्टी रुपीज़ के पास होना चाहिए, क्योंकि जब तक स्टॉक वन नाइन्टी रुपीज़ के ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक में कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे स्टॉक वन नाइन्टी रुपीज़ के नीचे निकलेगा स्टॉक में हम लोग को लगभग एक सौ सत्तर से लेकर एक सौ पचास रुपये तक का भी गिरावट देखने मिल सकता है। और कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है स्टॉक में तो बिल्कुल इस लेवल पर कर सकता है, या फिर एक दो सौ तीस रुपये का ब्रेकआउट का वेट कर सकता है, क्योंकि दो सौ तीस रुपये का लेवल स्टॉक के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अगर एक एक बार में स्टॉक में दो सौ तीस रुपये के ऊपर ब्रेकआउट देखने मिलता है तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से इंडस टावर में हम लोग का पहला टारगेट होगा जो कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक का होगा, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक में फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का भी लेवल देखने मिल सकता है। तो किसी ने ऑलरेडी बाय कर रखा है इंडस टावर में, आप लोग होल्ड करेंगे for the target of three hundred से लेकर फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का टारगेट के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।